दोस्तों अगर आपको यहाँ पे इंटरनेट पे कुछ भी देखना हो तो आप यहाँ पे क्या करोगे, Google के ऊपर जाओगे, टाइप करोगे कीवर्ड, आपको वेबसाइट के रिजल्ट देखने को मिलेंगे और उनके बाद उन वेबसाइट पे जाके आप यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन निकालोगे। लेकिन मैं क्या बोलूं कि आने वाले जमाने में सब कुछ बदलने वाला, आपको वेबसाइट की जरूरत भी नहीं पड़ेगी और तो और क्या पता आपको फ्यूचर में google search की भी जरूरत नहीं पड़े, क्योंकि हो सकता है कि आने वाले समय में Microsoft का Bing यहाँ पे जगह ले ले। अब आप बोलो यार Microsoft Bing का यहाँ पे यूज करता कौन है, वो तो यार कोई यूज भी नहीं करता, इतने सालों से पड़ा है, लेकिन हर कोई यहाँ पे Google को तो अच्छे तरीके से जानता है। और तो और बात यहाँ पर यह कि Microsoft ने भी पिछले कई सालों से Bing को अच्छे तरीके से रिवाइव करने की कोशिश करी, वो वहां पे फेल रहा। उससे पहले उसने इंटरनेट एक्सप्लोरर को खत्म कर दिया। ऊपर से बात किया तो विंडोज फोन भी एक ऐसी चीज थी जो कि Microsoft लेकर आ रहा था, लेकिन उसको भी एंड्रॉइड ने हरा दिया। यानी कि हर एक मामले में Google हमेशा Microsoft को हराता रहा, लेकिन अब जाके Microsoft को एक ऐसा हथियार मिला है जिससे वो यहाँ पे Google को बहुत तेजी से हराने वाला है। और देखा तो सच बताऊं, पिछले कुछ हफ्तों में कुछ ऐसी बातें हुई जिससे Google सच में यहाँ पे डर गया और बौखलाहट में कुछ ऐसे डिसीजन लेती है कि उसका जो स्टॉक प्राइस होता है वो भी नीचे गिर गया, कंपनी के वैल्यूएशन में भी 100 मिलियन डॉलर का ड्रॉप आ चुका है। यस, ये भी सिर्फ पिछले कुछ दिनों की बात है और ये बात बहुत खतरनाक होने वाली है। अब आप सोच रहे हो कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूं, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं AI के बारे में, यानी कि कंपनी है openai और उसने ChatGPT बनाया था, जो कि सिंपल भाषा में जनरल प्री ट्रेंड ट्रांसफॉर्मर है, यानी कि ऐसा AI जिसको यहाँ पे ट्रेन किया है कई सारे लोगों ने और उसके पास ऐसी काफी सारी चीजें आ गई, अब डेवलप हो गई, जिससे वो काफी चीजें समझ सकता है, उनके ऊपर डिसीजन ले सकता है और आप क्या कहना चाह रहे हो उसका आंसर यहां पे दे सकता है। लेकिन ChatGPT के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं और देखा जाए तो ChatGPT one of the fastest growing application है आज के समय में मार्केट में, यानी कि पिछले दो महीनों के अंदर उसके 100 मिलियन यूजर हो गए। और पता है Instagram के पहले 100 मिलियन यूजर कब हुए थे? 30 मंथ्स के अंदर। ये एक बहुत बड़ा नंबर है ChatGPT के लिए। लेकिन ChatGPT के साथ प्रॉब्लम पता है क्या है यार, वो अभी पेड भी होने वाला है। ऊपर से बात की जाए तो उसके अंदर लिमिटेड फंक्शनलिटी है, वो इंटरनेट से डेटा फैच नहीं कर सकता, यानी कि इंटरनेट पे किसी वेबसाइट को पढ़ के अपने आप को ट्रेन नहीं कर सकता और लोगों की ना एक हद तक मदद कर सकता है, उससे ज्यादा चीजें वो कर नहीं सकता। इसके बारे में मैंने पास में एक वीडियो बनाया। लेकिन बात की जाए तो क्या आप लोगों को मालूम है कि openai जैसी कंपनी में सबसे बड़ा इन्वेस्टर Microsoft है और सत्या नडेला ने बोला है कि उनके लिए दुनिया की सबसे बड़ी डील यहां पर हुई है। अब पता है वो कैसे? देखो, सबसे पहले तो Microsoft ने 10 बिलियन डॉलर डाले हैं यहां पे, जिसके चलते openai का जो भी 75% प्रॉफिट होगा वो यहां पे आपका Microsoft रखेगी और जैसी उनकी इन्वेस्टमेंट कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद यहां पे कंपनी का 49% स्टेक ओन करेंगे, यानी कि लगभग आधी कंपनी उनके पास हो जाएगी। और टेक्निकली वो मोनोपोली क्रिएट कर रहे हैं और इसी का फायदा उठा के वो इस टेक्नोलॉजी को अपने Bing search engine और अपने Edge वेब browser में कर रहे हैं। अब देखो आगे की पूरी कहानी क्या होने वाली वीडियो में तो बताने वाला हूं, लेकिन वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हो। और ये भी बताने वाला हूं कि Google ने किस तरीके से इसका कमबैक करने की कोशिश करी और किस तरीके से फेल रहा और क्या वो काम कर रहे हैं। देखो अगर मैं बात करूं सिंपल Bing की, उन्होंने यहां पर क्या किया है, Bing के अंदर इन्होंने इस openai की टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट किया और सत्या नडेला इससे बहुत ज्यादा एक्साइटेड है। उन्हें पता है कि उनके पास अब एक ऐसी चीज आ गई जो Google को यहां पे हरा सकती है, क्योंकि पता है Google का 60% रेवेन्यू उसकी सर्च से आता है। आप Google पे जाके कुछ भी टाइप करते हो, नीचे आपको एड्स देखने को मिलते हैं ना, Google वहां से पैसा बनाता है। और किसी भी वेबसाइट पर अगर आप जाओगे और वहां पे एड्स आते हो तो आपको लिखा है ना एड्स बाय Google, तो Google वहां से बहुत ज्यादा पैसा बनाता है। और सर्च एक ऐसी चीज है जिससे Google एक तरह से इंटरनेट पर राज कर रखा है और Microsoft ये चाहता है कि Google का राज यहाँ पे पूरी तरीके से खत्म हो जाए। और जहां Google हमेशा AI कहता रहता है ना, अब Microsoft के पास ऐसी चीज आ गई जिसका तोड़ अभी भी Google के पास नहीं है। मतलब एक एग्जांपल की बात करूं, Bing के अंदर उन्होंने अभी इसी अर्ली एक्सेस में डाला है, लेकिन इसकी एक झलक हमें मिल चुकी है जिसके अंदर नए वाले Bing के ऊपर आपको जाना है। इसके अंदर आपको कुछ प्री टेन टेक्स्ट आपको देखने को मिल रहे हैं, वहां जाके आप लिख सकते हैं और उसके बाद आपको बराबर रिजल्ट देखने को मिलेगा। लेकिन बात तो यहां पर यह आ जाती है कि यहां पर आपको लगातार कहीं भी वेबसाइट को विजिट करने की भी अब जरूरत नहीं पड़ेगी। देखो यहां पे एक सिंपल सा एग्जांपल समझाता हूं। यहां पे एक छोटा सा एग्जांपल उन्होंने डेमो दिया था जिसके अंदर बोला गया था उन्हें बेस्ट 65 इंच का टीवी चाहिए। वो गया मल्टीपल वेबसाइट से, आपको लिस्ट दिखा दी और हर एक एक के रिव्यूज भी यहां पर दिखा दी छोटे फॉर्मेट में कि किसके अंदर क्या मिल रहा है, अलग अलग वेबसाइट विजिट करके। उसके बाद आप ये बोल सकते हो कि मेरा बजट ये है, मेरे को ये चीज चाहिए, और आपको एक फाइनल प्रोडक्ट यहां पर निकाल कर दे देगा। यार ये बिल्कुल बहुत कमाल की चीज है। मतलब अभी किसी को अगर बेस्ट मोबाइल फोन खरीदना है तो क्या लिखेगा, बेस्ट फोन अंडर 20,000, उसके पास लिस्ट आ जाएगी। फिर उसके बाद वेबसाइट पे जाएगा, देखेगा किस फोन में क्या है, कौन सी चीज है, कौन सी चीजें नहीं है, उसके बाद वो डिसाइड करेगा। उसके पास ऐसा कुछ मेथड नहीं रहता अभी कि जहां पे आप डायरेक्टली बात कर सकते हैं, यानी कि किसी से सामने वाले से आपने जैसे व्हाट्सएप पे पूछ रहे हैं ना कुछ, बिल्कुल उसी तरीके से सामने वाले से पूछा और उसने आपको एक बेस्ट पॉसिबल आंसर दे दिया और वो चीज कमाल की हो गई। आपको सिर्फ Bing के अंदर जो AI दी जा रही है उसी का ही यहाँ पे यूज करना रहेगा, आपको उसके बाहर यहाँ पे जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ये बहुत कमाल की चीज है। उसके साथ ही इस बार जो सबसे अच्छी बात यह कि यहाँ पे पूरी तरीके से इंटरनेट से कनेक्टेड, इंटरनेट की वेबसाइट से डेटा ले रही है और आपको डेटा प्रेजेंट करके दे रही है। वो काफी अच्छी चीज लगी, यानी कि लोगों का जो टाइम है बहुत तेजी से यहाँ पे बचाएगा और इससे इंपैक्ट ये पड़ेगा कि आने वाले समय में Google search का यहाँ पे आखिर यूज कौन करेगा। और सिर्फ बात इतनी नहीं, अगर किसको नॉर्मल वेबसाइट विजिट करनी है वो भी कर सकता है, और किसको डायरेक्ट आंसर चाहिए तो उसको राइट में डायरेक्ट आंसर मिल जाएगा और डेडिकेटेड लिंक भी दिया है chat करने का, जहां पे आप डायरेक्टली चैटिंग करके अपने आंसर आसान तरीके से ले सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है ये चीज बिल्कुल यहाँ पर फ्री है, क्योंकि देखा तो Microsoft Bing से कुछ नहीं कमाती और अब वो Bing में अगर इन्वेस्ट कर रहे हो तो उन्हें पता है कि इस बार वो बनाएंगे पैसा, कम बनाएंगे, लेकिन सबसे बड़ी जीत उनके लिए यह है कि Google का यहाँ पे कोई यूज नहीं करेगा। ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है। खैर सिर्फ इतनी बात नहीं है, इसके अंदर इन्होंने इसको Microsoft Edge वेब ब्राउजर में भी कर दिया और लग रहा है कि chrome जो नंबर वन बन के बैठा है ना उसको यहाँ पे हिलाने वाले। सबसे पहले तो Edge browser के अंदर आपको chat वाला फंक्शन मिल जाएगा, जिसके अंदर आप डायरेक्टली कहीं पर भी हो डायरेक्टली chat करके अपने सारे रिजल्ट्स यहाँ पे पा सकते हैं। ऊपर से कंपोज वाला फंक्शन देखने को मिल जाएगा, यानी कि अगर आपको कुछ लेटर, ईमेल या कोई भी डॉक्यूमेंट वगैरह कुछ लिखना तो वो चीज लिखने में भी AI आपकी मदद कर देगा। यानी कि कोई चीज आपने लिखी उसके अंदर ग्रामेटिकल मिस्टेक, उसको प्रूफ रीड करना है, सारी चीजें यहाँ पे बिल्ट इन हो जाएंगी। ये बहुत बड़ी चीज है। इसके साथ ही बात है कि मान लो यहां पर आपने डॉक्यूमेंट खोल रखा है Edge वेब ब्राउजर में और चाहते हो उसकी समरी निकल जाए, वो Edge browser निकाल कर दे देगा। यहां पर उन्होंने डेमो दिया था, 15 पेज की पीडीएफ की समरी निकाल कर दे दी थी उसने। ऐसी चीजें लोगों का टाइम बहुत सेव करेंगी।
एक और बात बताऊं, साथ ही साथ जो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन वेबसाइट पे अवेलेबल है ना वो भी लेगा, आपने जो इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट में दी वो भी लेगा और उसको मिक्स करके आपको एक अच्छा और एक वेल रिसर्च रिजल्ट निकाल कर देगा। यानी कि आपको आपकी चीज छोड़ के कहीं बाहर दूसरी वेबसाइट पर जाकर रिसर्च करने की जरूरत नहीं है। AI ये सारे काम यहाँ पे कर रही है और वो भी बिल्कुल फ्री में। और ये है फ्यूचर यहाँ पर AI का जो Microsoft उन्होंने बनाया और बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से एफिशिएंटली काम करती है ये चीज। और इसका उन्होंने यूएसए के अंदर अभी डेमो भी दिया था। अभी के समय में ये चीज हर किसी को अवेलेबल नहीं है, अर्ली एक्सेस के अंदर चल रही है, लेकिन जैसी चीज अवेलेबल होती है मैं इसको टेस्ट करके रिव्यू वीडियो बनाने वाला हूं। सब्सक्राइब कर लो चैनल को, वो वीडियो बहुत जल्दी आएगा जैसे ही मेरे को उसका अर्ली एक्सेस मिल जाएगा। उसके लिए मैंने ऑलरेडी डे वन पे अप्लाई कर दिया था। खैर सिर्फ इतनी बात नहीं है, अब आप लोग सोचोगे कि Microsoft ने तो इतनी अच्छी चीज बना दी और Microsoft का इवेंट था, उसके अगले दिन Google का इवेंट था, लेकिन Google के इवेंट में बताऊं यार, सच बताऊं यार, उन्होंने पता नहीं क्या कर दिया। सबसे पहले तो Google ने अपने Bard नाम की AI के बारे में बताया, जो कि लैम्डा, जो कि उनका नेचुरल लैंग्वेज वाला मॉडल है, जिसका यूज करके आप कंप्यूटर से नेचुरल लैंग्वेज में बात करते हैं ना, उस चीज को करके उन्होंने यहाँ पे क्रिएट किया। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है पता है, यहाँ पर जो चीज उन्होंने क्रिएट करी वो लगता है बहुत जल्दीबाजी में क्रिएट की गई, क्योंकि पिछले कुछ महीनों से हम खबरें सुन रहे थे कि Google को यहाँ पे डर लग गया और उसने अपने सारे रिसोर्सेज लगा दिए कि एक ChatGPT है जो AI जिस पे Microsoft काम कर रहा है, इसके ऊपर यहाँ पे अपनी चीज अच्छे तरीके से डिलीवर कर दे। लेकिन जो पहला उनको डेमो यहाँ पर देखने को मिला Bard का, जहां पे बोला गया था जेम्स टेलीस्कोप से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स बताए, उसमें से एक फैक्ट उसने गलत बता दिया, यानी कि फैक्चुअली गलत इंफॉर्मेशन यहां पर दे दी। ऊपर से बात किया तो उनकी प्रेजेंटेशंस में यहाँ पे मिस्टेक हो गई और भी काफी सारी चीजें हुई, और ये इसके बारे में कोई आइडिया नहीं कि ये चीज अब आपको कब देखने को मिलेगी। कुल मिला के Google ने बस ये दिखाने की कोशिश करी कि अभी भी हम जिंदा और हम इस चीज के ऊपर काम कर रहे हैं, मार्केट में कब आएगी पता नहीं, ऑलरेडी उनके डेमो के अंदर फैक्चुअल एरर है। ऊपर से बात किया तो Google के बाहर किसी ने भी इस चीज को यहाँ पे ट्राई आउट नहीं किया, कम से कम Google ने अर्ली एक्सेस दिया, इस चीज का डेमो दिखाया। और ये चीज अगर आपको यूज करनी तो ChatGPT जो कि chat dot open A I dot com है, वहां जाके फ्री में आप इसे यूज कर सकते हैं। ये चीज यहां पर उन्होंने यहां पर बता दी। लेकिन पता है इससे ओवरऑल प्रॉब्लम पता है क्या है, इससे at the end of the day Google को ही प्रॉब्लम होगी। अगर Google मान लो AI बना भी लेता है तो सवाल आएगा कि उसे मोनेटाइज कैसे करता है, क्योंकि अभी google search कोई करेगा ना तो आपको शुरुआत में एड्स देखने को मिलते हैं और उन एड्स पर अगर कोई क्लिक करता है तो Google को उससे पैसा मिलता है। और जो बड़े बड़े ब्लॉग्स होते हैं, न्यूज वेबसाइट्स होती है, वो इसी से कैसा, वो इसी से पैसा बनाते हैं कि लोग Google पे सर्च करेंगे, उनकी वेबसाइट के अंदर जाएंगे, वहां से उन्हें इंफॉर्मेशन मिलेगी, साइड में कुछ ऐड देखेंगे, यहाँ पे वेबसाइट वाले भी पैसा बनाएंगे, google search भी पैसा बनाएगा। लेकिन अभी पता है प्रॉब्लम यहां पर क्या है, प्रॉब्लम यहां पर है कि लोगों को वेबसाइट विजिट करने की भी जरूरत नहीं है, ऐड देखने की भी जरूरत नहीं है और एडवर्टाइजिंग के लिंक पर भी क्लिक करने की जरूरत नहीं है, और इससे Google को बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। और ये प्रॉब्लम आने वाले समय में काफी सारे ब्लॉग्स और वेबसाइट्स भी फेस कर सकते हैं जब उनका जो ट्रैफिक है बहुत तेजी से रिड्यूस होगा। और अभी भी पता नहीं है कि इस पे कॉपीराइट वाले लोग कैसे चलेंगे, कि कहीं से कोई कॉपीराइटेड इंफॉर्मेशन इसने दिखा दी तो, ऊपर से भी पता नहीं कि इसको मोनेटाइज कैसे किया जाएगा, इसको अगर फ्री रखने की बात की जाए तो उसके अंदर एड्स वगैरह कैसे आएंगे। ये बहुत सारे सवाल जो अभी हमें आने वाले समय में देखने को मिलेंगे। लेकिन एक बात यहां पर पता चली है, कि जो Google है ना अभी कम से कम एक साल पीछे जहां पर openai थी, यानी कि openai कंपनी थी जिसने ChatGPT बना और इतनी पावरफुल चीज बनाई कि जितना ज्यादा लोग उसका यूज करेंगे उतनी जल्दी वो चीजें यहाँ पे सीखेगा। अब वो सिखा के सारी चीजें Microsoft ने Bing में डाल दी, Google के पास कोई ऑप्शन नहीं है यहाँ पे, और ऐसी AI को ट्रेन करने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है। देखने वाली बात हो कि Google यहाँ पे कैसे कमबैक करता है। और पूरे इंटरनेट की हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हो रहा है कि google search को यहाँ पे खतरा है, और कहीं ना कहीं Bing ने अगर 2023 के एंड तक इस चीज को रोल आउट कर दिया और सब लोग के लिए फ्री में अवेलेबल करवा दिया, एक बहुत बड़ी चीज होगी। ऊपर से देखा जाए तो Google के एडवर्टाइजिंग बिजनेस के लिए बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। इवन क्या आप लोगों को बात मालूम है कि Google ऑलमोस्ट एप्पल को हर साल 15 बिलियन डॉलर पे करती ताकि उनके सफारी और एप्पल के आईफोन के अंदर डिफॉल्ट search engine Google का हो। और मान लो अगर Microsoft की चीज बेटर है और Microsoft ने ज्यादा पैसे दे दिए एप्पल को, तो उनका यूजर बेस भी आगे चल के बहुत ही यहाँ पे गिर सकता है। तो देखा तो मार्केट में बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज आपको देखने को मिल रही है। लेकिन अब देखने वाली बात है कि जो AI के अंदर जो लड़ाई हो रही है इसका आगे चल के नतीजा क्या होता है। देखो आने वाले समय में मैं आपको Microsoft के Bing के ऊपर भी वीडियो बनाने वाला हूं। Google Bard जिस दिन इंडिया में आएगी उस दिन ही आपको वीडियो देखने को मिलेगा। और देखा तो AI की टेक्नोलॉजी को मैं बहुत क्लोजली फॉलो करता हूं और पिछले कुछ महीने से तो मैं खुद ChatGPT का डेली यूज करता हूं। तो यार देखने वाली बात हो कि आखिर फ्यूचर यहाँ पे क्या रहता हो। बाय द वे क्या लगता है आप लोगों को, क्या Google यहाँ पे सच में हार गई या फिर Google कंप्लीटली बाउंस बैक करेगी अपनी खुद की Google Bard AI के साथ? ये बात आप मुझे नीचे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो अगर आप लोग को पसंद है तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को ऐसी कमाल की वीडियोस देखने के लिए। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.